तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज आप सभी को बताएंगे रेगुलेटर रिपेयरिंग करने के लिए। ये रेगुलेटर है, अगर ख़राब हो जाता है तो हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्टली इसको बाहर फेंक देते हैं। तो आज से बाहर नहीं फेंकेंगे, एक बार इसको ज़रूर चेक करेंगे, फाइनली रिपेयरिंग करेंगे और रिपेयरिंग करके एक एक पॉइंट के बारे में आपको फुल जानकारी देंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अब इसको चेक कैसे करना है, यहाँ पे फैन तो नहीं लगा सकते मगर बल्ब के माध्यम से इसको चेक कर सकते हैं। तो कैसे चेक करना है, देखिए हमारे पास ये रेगुलेटर है। रेगुलेटर को क्या करेंगे, एक पॉइंट में एक बल्ब का तार जोड़ देंगे और एक तार लेंगे, छोटा सा तार लेंगे जिसमें पलक लगाओ नहीं लगाओ तो भी मुश्किल नहीं। इस तार को बोर्ड तक ले जाएंगे जिस बोर्ड में लाइट हो। अब सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें से भी दो तार निकला तो क्या करेंगे, रेगुलेटर के एक तार में एक तार जोड़ देंगे। देखिए बचा हुआ दूसरा तार जो है बल्ब का एक तार में ये दूसरा वाला तार भी इसी में जोड़ देंगे। इस तरीके से जोड़ दिए। अब क्या करेंगे, ये दोनों तार को अलग-अलग रखना, ताकि अगर इलेक्ट्रिक न्यूट्रल फेस रहेगा, अगर ये आपस में टच होगा तो बहुत तेज़ फॉल्ट मार सकता है। तो इसको जो है अलग-अलग करेंगे और हाथ बचा के आपको चेक करना है। देखिए इस तरीके से। अब क्या करेंगे, ये जो बोर्ड है इस बोर्ड में क्या करेंगे, इस तार को लगाएंगे। देखिए इस तरीके से सारे चीज़ बहुत ध्यान से रखना है। और इस बोर्ड में लगा दिया और पलक लगाने के बाद हम क्या करेंगे, switch को ऑन करेंगे। switch ऑन करने के बाद रेगुलेटर को क्या करेंगे, धीरे धीरे घुमाएंगे। जैसे कि रेगुलेटर अभी बंद है, इसको चालू कर रहे हैं, देखिए चालू हो गया तो भी बल्ब नहीं जल रहा है। इसको फुल कर दिए तो भी बल्ब नहीं जल रहा। देखिए अभी बंद कर दिए, बल्ब नहीं जल रहा है। तो दोस्तों अभी क्या करेंगे, रेगुलेटर को ओपन करेंगे। ओपन करके दिखाएंगे आप लोग को इस रेगुलेटर में क्या खराबी है, वो कैसे बनाया जाता है, वो सारी चीज़ इस वीडियो में मिलेगा। तो लास्ट तक बने रहें। फटाफट इसको जो है खोल लेते हैं। खोलने के बाद हम दे इसका देखिए खोलने का तरीका, एक रस्सी जैसे वायर बांधा रहता है। इस वायर को खोलने के बाद क्या करेंगे, इस कैप को बाहर निकाल देंगे। इस कैप में कोई नट वगैरह नहीं लगा रहता है। उसके बाद देखेंगे इसमें ज़्यादा कुछ नहीं लगा है, रेजिस्टेंस वगैरह डायोड वगैरह लगा हुआ है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, रेजिस्टेंस को चेक करेंगे। उसके बाद ये रोटरी switch है, इसको चेक करेंगे कि ताकि इसमें चपक के चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अगर एकदम फ्री हो गया, जिस प्लेट पे इसका पॉइंट जो है लग के चलता है, जैसे कि सुई वगैरह देखे होंगे, मीटर वाला कांटा, जैसे पहले जो है टीवी वगैरह बनाते थे तो मल्टीमीटर रहता था कांटे वाला, ऐसे चलता है। तो इस तरीके से क्या है, पॉइंट बने रहते हैं, पॉइंट बने रहते हैं, उसमें एक switch रहता है, कभी इस पॉइंट पे, कभी इस पॉइंट पे, कभी इस पॉइंट पे, इस तरीके से जाता है। तो अगर वो भी नहीं चपक के चल रहा है तो भी ये रेगुलेटर ख़राब है। तो ज़्यादा कुछ नहीं बनाना आपको, थोड़ा बहुत अगर कमी हो तो बना सकते हैं, बाकी इसको फेंक सकते हैं। तो आप लोग को बता दें कि मल्टीमीटर से इस रेगुलेटर को कैसे चेक किया जाता है। सबसे पहले आप लोग को बता दें कि देखिए रेगुलेटर से दो पॉइंटें निकलते हैं, दोनों पॉइंट को सबसे पहले आपको मल्टीमीटर का कंटिन्यूटी पर कर लेना है। कंटिन्यूटी पर करने के बाद मल्टीमीटर का दोनों तार को क्या करेंगे, रेगुलेटर के दोनों तार पे इस तरीके से रख देना है और ध्यान रखना है switch को ऑन कर देना है। Switch ऑन है और मल्टीमीटर के दोनों पॉइंट रेगुलेटर के दोनों पॉइंट पर रख रहे हैं। अभी मल्टीमीटर कुछ नहीं बोला है। उसके बाद मॉडलर का हमारे पास सही रेगुलेटर है, उसको बता देते हैं कैसे चेक किया जाता है। देखिए रेगुलेटर का दोनों पॉइंट को क्या करते हैं, मल्टीमीटर का दोनों पॉइंट आपस में रखते हैं। देखिए इस तरीके से देख रहे हैं, इस तरीके से रख रहे हैं और मल्टीमीटर आवाज़ देना चालू हो गया है। तो देखिए अभी ये सही है इसलिए आवाज़ दे रहा है और ये ख़राब है इसलिए आवाज़ नहीं दे रहा है। तो चलिए इसमें फटाफट देखते हैं कि क्या हुआ है। तो सबसे पहले आप लोगों को ध्यान रखना है रजिस्टेंस पे, डाइवर्ट पे और ये रोटरी switch पे। देखिए अगर ये रोटरी switch भी ख़राब होगा तो भी यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं बताएगा। इसके मतलब ये सही है। ये जो switch है इसको कम ज़्यादा करते हैं, ये सही है, इसलिए यहाँ पे कंटिन्यूटी बता रहा है। देखिए उसके बाद आप लोगों को देखना है रजिस्टेंस, और इसमें कैपेसिटर लगा है जो ज़्यादा ख़राब होता है। अगर कैपेसिटर ख़राब होगा तो ये फट जाता है, इसका सबसे बड़ा पहचान है कि ये फट जाता है। उसके बाद इसमें ज़्यादा कुछ ख़राब नहीं है क्योंकि हर चीज़ सही लग रहा है इसमें। अच्छे से चेक करेंगे, एक एक पॉइंट को चेक करेंगे। अगर एक एक पॉइंट चेक करेंगे तभी समझ में आएगा। तो देखिए उसके बाद देखिए यहाँ पे रजिस्टेंस लगा है, तो रजिस्टेंस को हिला के देख लेंगे, जला तो नहीं है कोई, तो चेक कर सकते हैं आप लोग। देखिए ये रजिस्टेंस है, यही जल चुका है। देखिए काला पड़ चुका है एकदम, पहले से आप लोग को पहचान में आ जाता है। देख रहे हैं यहाँ पे काला पड़ चुका है और जल गया है। यहाँ पे रजिस्टेंस ख़राब है। तो रजिस्टेंस आप सोचेंगे आप कहाँ से मिलेगा। रजिस्टेंस आप टीवी वगैरह का जो बनता है वहाँ पे जाएंगे, उनके दुकान पे अगर इसको लेके जाएंगे, बोलेंगे ये वाला सामान दे दीजिए, अगर कुछ नहीं मालूम है तो, अगर रजिस्टेंस मालूम है, कितने ओम का मालूम है, अगर आप लोगों को मालूम है तो ले आ सकते हैं, नहीं ला सकते तो देखिए इस पर कलर देखा जाता है, कलर कितने कलर से ही मालूम चलता है कि कितना ओम का ये रजिस्टेंस है। तो अगर नहीं समझ में आ रहा तो इसको डायरेक्टली खोल के ले जाइए और इस तरीके से दिखा दीजिए, बोलिए भैया ये सामान चाहिए तो वो दे देंगे आसानी से। तो हमारे पास एक और है इसमें का, जो कि वो भी ख़राब हो चुका है, देखिए यहाँ पे। तो चलिए इसमें देखते हैं इसका सही है कि नहीं सही है। तो इसी को हम क्या करेंगे, लगा देंगे। अगर रेगुलेटर ख़राब होता तो आप फेंके नहीं, उसको रखे रहें। देखिए ये सही है, तो अब क्या करते हैं, फटाफट इसको उसी में लगा देते हैं। तो दोस्तों अब क्या करते हैं, इस रेजिस्टेंस को निकालते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस रेजिस्टेंस को निकालेंगे। इस रेजिस्टेंस को निकालने के लिए आराम से देखिए, कभी भी रेजिस्टेंस हीट ज़्यादा अधिक हीट ना हो, क्योंकि सोल्डिंग जो है बहुत ज़्यादा गर्म रहता है, तो ज़्यादा देर इस पर ना रखें। देखिए अभी रेजिस्टेंस जो है बाहर निकाल चुके हैं।
अब क्या करेंगे, इस रेजिस्टेंस को इस वाले रेगुलेटर में लगाना है। तो इसको क्या करेंगे, फटाफट जैसे लगा हुआ सा उसी तरीके से इसको लगा भी देना है। जैसे आप निकाले हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें कि कैसे निकाले हैं, जैसे निकाले हैं वैसे लगाना भी है। देखिए ज़्यादा देर आपको सोल्डिंग इस पर नहीं रखना है, क्योंकि ये अधिक हीट होने से क्या होगा, रेजिस्टेंस ख़राब भी हो जाएगा। एक करने के बाद दूसरे वाले पॉइंट पे भी इसको इसी तरीके से लगा लेना है। देखिए दोनों लग चुका है। अब दोस्तों रेजिस्टेंस लगाने के बाद इसको चेक करेंगे तो उससे पहले क्या करेंगे, फिर से बल्ब लेके आएंगे और जिस तरीके से वायर लगा हुआ था उसी तरीके से इसका वायर लगाएंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, देखिए दोनों तार है, एक जो मेन आ रहा है एक बल्ब का, इसमें क्या करेंगे रेगुलेटर में जोड़ देना है इस तरीके से, ठीक है। एक मेन जोड़ देंगे, एक बल्ब का तार जो है इसमें जोड़ देना है। उसके बाद रेगुलेटर साइड में कर लेंगे, बल्ब इस साइड में कर लेंगे। देखिए जो मेन आ रहा है न्यूट्रल फेस उसको बचा कर रखना है, बाकी अगर ये जो रेगुलेटर का तार है ये आपस में टच हो जाएगा तो भी कोई मुश्किल नहीं है, बस न्यूट्रल फेस आपको बचा कर रखना है, ठीक है। तो इस तरह अलग कर देते हैं। अलग करने के बाद क्या करेंगे, देखिए अब बोर्ड में क्या करेंगे, पलक लगा देंगे। पलक लगाने के बाद switch को ऑन करेंगे। Switch को ऑन करने के बाद अब देखेंगे इस रेगुलेटर को ऑन करेंगे धीरे धीरे। देखिए ऑन करते ही आप देख रहे हैं और ज़्यादा हो रहा है, देखिए फुल कर रहे हैं, अब कम कर रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से रेगुलेटर जो है अपने घर पर सही कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट में आप जो है इस रेगुलेटर को रिपेयरिंग करके अपना सही कर लिए हैं। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए thanks, धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।